Hello everyone, welcome to Aparna's kitchen. मैं हूं अपर्णा। तो आज मैं आपसे एक नहीं, दो नहीं, बल्कि चार चार रेसिपी शेयर करूंगी और बहुत ही टेस्टी होंगी, एक से बढ़कर एक हैं। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक पैन लिया है और पैन में हमने डाल दिया है करीब एक छोटा चम्मच ऑयल। तो रिफाइंड ऑयल ले सकते हैं और इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच डाल दी है चने की दाल। तो चने की दाल ये कच्ची वाली है और साथ ही हमने एक चम्मच यहाँ पे डाली है उड़द की दाल। तो धुली उड़द की दाल इसमें डाल दें और इसको हम लो हीट पे थोड़ा फ्राई कर लेते हैं। साथ ही हम यहाँ पे बहुत थोड़ा सा जीरा डाल देते हैं, करीब चौथाई छोटा चम्मच। दो मैंने यहाँ पे सूखी लाल मिर्चें डाल दी हैं इसमें। और अब हम इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं। तो हीट को आप यहाँ पे लो रखें, लो हीट पे ही हमें ये सारी चीज़ें रोस्ट करनी है ताकि इनका कलर डार्क ना हो। और ये देखिए रोस्ट हो गई हैं, बस एक दो मिनट में ही रोस्ट हो जाती हैं। तो अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे इसमें एक बड़े साइज़ का प्याज। आप तो मीडियम साइज़ के प्याज भी ले सकते हैं। तो रफली चॉप करके हम इसमें ऐड करेंगे। तो प्याज को भी हम लाइट गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। तो देखिए प्याज भी हमारा थोड़ा सा लाइट गोल्डन हो गया है। तो अभी हमें यहाँ पे छः से सात लहसुन की कलियाँ इसमें ऐड करनी है। और मैंने यहाँ पे दो टमाटर रफली चॉप करके इसमें ऐड किए हैं। तो टमाटर आप तीन ले सकते हैं, चार भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे दो लिए हैं। तो अब हम इनको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। इससे पहले हम यहाँ पे इसमें थोड़ा नमक ऐड कर देते हैं ताकि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो टमाटर में नमक ऐड करने के बाद हम इसको थोड़ा सा मिक्स कर देंगे यहाँ पे। और देखिए जो सारी चीज़ें हैं अच्छे से देखिए सॉफ्ट हो गई हैं। टमाटर भी सॉफ्ट हो गया है और प्याज लहसुन अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो बस हमें इसको इतना ही पकाना है और ठंडा करने के बाद हमें इसको एक मिक्सी ग्राइंडर जार में डालना है। तो यहाँ पे मैंने छोटे वाला जार लिया है और अब हम इसको इसमें ऐड कर देते हैं। साथ ही हम इसमें कुछ और चीज़ें भी अभी ऐड करेंगे, जैसे कि यहाँ पे एक छोटा टुकड़ा अदरक का लिया है मैंने। साथ ही हम यहाँ पे थोड़ा सा रेड चिली पाउडर और लेते हैं जो काफ़ी तीखा है। तो आप यहाँ पे ग्रीन चिली का यूज ना करें वरना इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे रेड चिली का यूज किया है मैंने और देखिए इसको मैंने स्मूथ पीस लिया है। तो आप इसमें थोड़ा सा लेमन जूस भी डाल सकते हैं। तो अभी देखिए हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे और अब हम बनाएंगे इसके लिए एक तड़का। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच ऑयल गरम कर लिया है। तो जैसे ऑयल हमारा थोड़ा गर्म हो जाता है हम इसमें डाल देते हैं चौथाई छोटा चम्मच धुली उड़द की दाल और चौथाई छोटा चम्मच मैंने राई ली है, साथ ही करी पत्ता और एक सूखी लाल मिर्च। तो इसको हम फ्राई कर लेंगे लो हीट पे। और देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी तड़का बन के तैयार है। तो इसको हम डाल देते हैं chutney के ऊपर और हमारी बहुत ही टेस्टी एकदम मज़ेदार chutney बन के तैयार है।
तो ये आप स्टोर कर सकते हैं किसी एयर टाइट डिब्बे में और इसे आप फ्रिज में स्टोर करें और इस chutney को आप डोसे के साथ इंजॉय कर सकते हैं, इडली के साथ, या फिर आप इसको कोई भी स्नैक्स बनाते हैं उसके साथ आप इसे खा सकते हैं। तो देखिए मैंने इसको इंजॉय किया था डोसे के साथ। तो ये chutney डोसे और इडली के साथ काफ़ी अच्छी लगती है। वैसे तो आप किसी भी स्नैक्स के साथ इसको खा सकते हैं। तो डोसे की रेसिपी भी मेरे चैनल पर है। instant dosa की रेसिपी बहुत ही जल्दी ये डोसा बन जाता है, एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी बनता है। और इस डोसे के लिए ना ही आपको बैटर को फर्मेंट करना है, ना ही घंटों भिगोना है। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप चेकआउट करना और आप अपने घर में ज़रूर ट्राई करना। तो अभी देखिए हम चलते हैं दूसरी रेसिपी की तरफ। तो यहाँ पे मैंने एक मिक्सी का जार लिया है छोटे वाला, और अब हम इसमें डाल देते हैं एक बंच धनिया का, जिसे मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है, धुल लिया है, पानी मैंने इसका अच्छे से निकाल दिया है। अब हम इसमें डाल देते हैं करीब चार ग्रीन चिली। तो ग्रीन चिली अगर आपकी काफ़ी तीखी है तो आप दो ही डालें और इसमें रेड चिली का यूज़ ना करें। तो अभी देखिए हम इसमें डाल देते हैं एक छोटा टुकड़ा अदरक का, जिसे मैंने कट करके डाला है। साथ ही इसमें डाल देते हैं नमक। और फ्रेंड्स अगर आपके पास फ्रेश पुदीना पत्ते हैं तो आप इसमें ज़रूर ऐड करें, मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं डाले हैं। तो अभी हमें इसमें थोड़ा पानी डालना है, बहुत ज़्यादा पानी ना डालें, थोड़ा सा पानी हम इसमें डाल देते हैं वरना ये पिसेगा नहीं। तो अभी हमें इसको पीस लेना है और पीसने के बाद हमें इसमें और चीज़ें ऐड करनी है। तो अभी देखिए मैंने इसको पीस लिया है, इसको हम डाल देते हैं एक बड़े मिक्सिंग बाउल में, क्योंकि यहाँ पे आपको बड़े साइज़ का ही बाउल लेना है। और अब हम इसमें पानी ऐड कर देते हैं। तो मैंने करीब यहाँ पे डेढ़ कप पानी ऐड किया है और पानी हमारा नॉर्मल है। अब यहाँ पे इसमें डाल दीजिए चाट मसाला या फिर अमचूर पाउडर, साथ ही यहाँ पे जीरा पाउडर भी थोड़ा सा डाल देना है। हम यहाँ पे थोड़ा सा सॉल्ट भी डालना है। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट भी डाल देंगे और थोड़ा सा हम यहाँ पे रेड चिली पाउडर भी डाल देते हैं। तो ये सारे मसाले जो है ना आप अपने हिसाब से कम या फिर ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो जैसे ही आपको तीखा चटपटा पसंद है वैसे आप यहाँ पे मसाले ऐड करें। जो मसाले मैंने ऐड किए हैं वो मैंने बता दिए हैं और मसाले की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। तो अच्छे से इसको हम मिक्स कर देंगे और यहाँ पे हमें इसमें थोड़ा पानी और ऐड करना है क्योंकि ये काफ़ी गाढ़ा है। तो आज मैं बना रही हूँ गोलगप्पे का पानी, यानी कि पानी पूरी का जो पानी होता है ना उसको मैंने बनाया है। और इसके साथ मैंने गोलगप्पे भी बनाए थे जिसकी रेसिपी मेरे चैनल पर ऑलरेडी आपको मिल जाएगी। तो ये पानी अब हम रख देते हैं फ्रिज में और इस पानी को ठंडा ठंडा हम गोलगप्पे के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो इस तरह से आप पानी पूरी का पानी घर पे बनाकर इंजॉय कर सकते हैं और पानी पूरी की रेसिपी भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, तो उसका लिंक भी मैं आपको दे दूँगी।
तो देखिए इस तरह से आप पानी पूरी बनाइए, क्योंकि छुट्टियों में बच्चों का खाने का मन होता है और अगर आप मार्केट नहीं जाना चाहते हैं तो आप घर पे इस तरह से बहुत ही इजी वे में पानी पूरी बना सकते हैं, कोई भी स्नैक्स बना सकते हैं। तो चलिए अब बनाते हैं अपनी तीसरी रेसिपी। तो यहाँ पे देखिए एक लेना है मिक्सी का जार। तो यहाँ पे मैंने ग्राइंडर जार लिया है और इसमें मैंने डाल दिया है चौथाई कप साबूदाना, साथ ही चौथाई कप ही हम डाल देंगे यहाँ पे मूंगफली। और इन दोनों चीज़ों को हमें ग्राइंड कर लेना है। तो यहाँ पे हमें इन्हें दरदरा कोसली देखिए इस तरह से ग्राइंड करना है, फाइन नहीं करना है। और अभी हमें इसको एक मिक्सिंग बाउल में रख लेना है। तो जो भी रेसिपी है फटाफट से बनने वाली हैं और बहुत ही टेस्टी एकदम यूनिक रेसिपी आपको मिलेंगी। तो अभी देखिए हम इसमें थोड़ा सा सॉल्ट डाल देते हैं, जो भी हम व्रत में सॉल्ट खाते हैं, यानी कि सेंधा नमक। साथ ही यहाँ पे दो से तीन ग्रीन चिली डाल सकते हैं, जितना भी आपको स्पाइसनेस पसंद है। साथ ही यहाँ पे हरा धनिया भी डाल दें और अच्छे से हम इसको मिक्स कर देते हैं। और यहाँ पे हमें इसको ड्राई मिक्स करना है अभी। और अभी देखिए मैंने यहाँ पे तीन से चार मीडियम साइज़ के आलूओं को बॉयल कर लिया है और अच्छे से मैंने मैश कर लिया है। तो सारा हम इसमें नहीं मिक्स करेंगे, थोड़ा सा हम बचा देंगे, क्योंकि जितनी ज़रूरत है ना उतना ही हम इसमें ऐड करेंगे। और अभी देखिए मैंने इतना ये मिक्सचर साबूदाना और मूंगफली का निकाल दिया है, इसका हम यूज बाद में करेंगे। तो अभी हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं और इसका हमें डो बना लेना है। तो हमें यहाँ पे देखिए इसको इस तरह से अच्छे से हाथों से मिक्स करते हुए डो बना लेना है इसका। तो देखिए इसका मैंने इस तरह से डो बना लिया है, अब ये तैयार है। तो अभी देखिए मैंने इसको अच्छे से बेल लिया है। तो बेलने के बाद हम इस पे लगा देते हैं जो मैंने मिक्सचर निकाल के रखा था ना, मूंगफली और साबूदाना, उसको हम इस तरह से लगा देते हैं ताकि ये थोड़ा सा क्रिस्पी और क्रंची बने। तो इसको लगाने से आपको बेलने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, अच्छे से आप इसको बेल पाएंगे। और इसको हाथों से इस तरह से राउंड शेप दे दें। देखिए इस तरह से दोबारा से हम इसको बेल देते हैं ताकि ये चिपक जाए इस पर। और अब हम इसको कट कर लेंगे। तो नाइफ़ से हमें इसे कट कर लेना है। तो मैंने इसको इस तरह से ट्रायंगल पीस में कट किया है। आप इसको गोल पीसेस में कट कर सकते हैं या फिर आप इसको स्क्वायर पीसेस में भी कट कर सकते हैं। और ये रेसिपी जो है ना व्रत के लिए बहुत ही अच्छी है, तो आप इसको व्रत में बना सकते हैं। और अगर आप इसको ऐसे ही बनाना चाहें तो सुबह जल्दबाजी में आप इसको ऐसे ही बना सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, साबूदाना आलू की है तो बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। तो अभी देखिए मैंने इसको इस तरह से कम तेल में फ्राई किया है। तो आप इसे तेल या फिर घी में भी फ्राई कर सकते हैं। व्रत है तो आप घी में फ्राई करें और व्रत के बिना बना रहे हैं तो आप इसको ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसको शैलो फ्राई किया है और इसका कलर कितना अच्छा सा गोल्डन आ चुका है। तो अभी देखिए बहुत ही टेस्टी एकदम कुरकुरा नाश्ता हमारा बनके तैयार है। तो यहाँ पे हम दूसरा बैच भी अपना फ्राई कर लेते हैं और इस ये ज़्यादा तेल भी नहीं सोखता है। तो अभी चलिए बना लेते हैं अपनी चौथी रेसिपी। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक मिक्सी का जार लिया है, साथ ही यहाँ पे हम डाल देते हैं धनिया पत्ती, अच्छे से मैंने धुल के डाली है। अभी हम यहाँ पे करीब एक बड़ा चम्मच मूंगफली डाल देते हैं, कच्ची मूंगफली है ये। दो मैंने यहाँ पे ग्रीन चिली डाल दी है। साथ ही हम यहाँ पे दो छोटा चम्मच डाल देते हैं दही और अब हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। देखिए तो ये chutney आप व्रत के लिए बना सकते हैं, ये chutney व्रत वाली है। और कलर देख रहे हैं ना कितना प्यारा आया है। तो आप चाहें तो आप इसमें लेमन जूस ऐड कर सकते हैं और यहाँ पे एक छोटा टुकड़ा अदरक का भी ऐड कर सकते हैं अगर आप अदरक खाते हैं तो। तो देखिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा यमी हमारा vrat ka nashta बनके तैयार है। तो व्रत में भी आप इस तरह से बहुत ही टेस्टी नाश्ता एंजॉय कर सकते हैं chutney के साथ। और देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, ऊपर से क्रिस्प अंदर से सॉफ्ट। तो इसे आप बनाइए और अगर आप इसको सुबह खा लेते हैं ना तो आपको पूरा दिन भूख नहीं लगेगी। तो आपको मेरी चारों रेसिपी में से कौन सी रेसिपी ज़्यादा अच्छी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.